Good morning and welcome back to this channel online study era. Guys मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल ऑनलाइन स्टडी एरा पे। जैसा कि आज का जो वीडियो होने वाला है, हम ट्वेल्थ स्टूडेंट्स बिहार बोर्ड के लिए लेके आया हूं, जो इस बार 2021 के एग्जाम में जी जान लगा के अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं और उनके लिए अब बहुत समय नज़दीक आ चुका है। यदि दोस्तों आपने ठान रखा है तो आपकी जीत पक्की है। तो दोस्तों आप सभी के साथ मैं आज की वीडियो में जो जुड़ा हूं लेकर के, वह पूरी तरह से आपका लिटरेचर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होने वाला है, जिसमें मैं आपके साथ 100 क्वेश्चन आपके लिखे हुए दिखेंगे, लेकिन मैं आपके साथ लगभग 300 क्वेश्चन का डिस्कशन करने वाला हूँ। 300। इसीलिए गाइस आप वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करें, आप ध्यान से देखते चलो। अगर आप पीडीएफ भी मुझसे ले लेते हो तो आपको 300 क्वेश्चन नहीं मिलेगी, क्योंकि मैंने लिखा है केवल 100 क्वेश्चन, लेकिन उससे जुड़े हुए मैं आपको 200 एक्स्ट्रा क्वेश्चन आपके इस वीडियो में करवाने वाला हूँ। तो गाइज़ आप पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखिए। यदि आप पूरा वीडियो नहीं देखते हो तो आपके एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस छूट सकती है। तो इसीलिए आप बिना समय को गवाए हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। जैसा कि फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, K K N Daruwalla belongs to which country. K K N Daruwalla कौन से देश से बिलोंग करते हैं? जैसा आप सभी लोग जान रहे होंगे, के के एन दरुवल्ला जो है बिलोंग करते हैं, एक मिनट में इसका कलर चेंज कर लूँ। के के एन दरुवल्ला जो है आपको बिलोंग करते हैं इंडो एंग्लियन से। इंडो एंग्लियन कहने का ये मतलब है वैसे व्यक्ति जो इंडिया के भी हों और किसी अदर कंट्री में जाके वह रह रहे हों, तो उनमें इंडो दिया जाता है, इंडो एंग्लियन बनते हैं। इसमें महत्वपूर्ण बातें आपको याद ये रखना है कि के के एन दरुवल्ला ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। कब किया गया था? तो 1984 में इन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। इनकी लिखी गई तीन बुक आप बहुत ध्यान रखेंगे। इनकी जो तीन बुक है, जिसमें से पहला बुक का नाम आता है एप्रिएशन इन अप्रैल। ध्यान रखेंगे एप्रिएशन इन अप्रैल। अप्रैल जैसे आपको दिखेगा तो समझेंगे के के एन दरुवल्ला। दूसरे बुक का नाम है under Orion, under Orion. Third book का आपका जो नाम बनता है वो बनता है क्रॉसिंग ऑफ रिवर्स। तो तीन बुक हैं इनके, कौन कौन है? Apparition in April, under Orion, crossing of rivers, जो कि के के एन दरुवल्ला के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, autumn is a mellow of. Autumn जो है क्या चीज़ का है? मेलो ऑफ, तो इसका क्या होगा? फ्रूटफुलनेस। ऑटम जो है बहुत ही सुहावना मौसम है, किसका? फलों देने वाली जो है मौसम है। अर्थात ऑटम मतलब कौन से लेसन से लिया गया? और टू ऑटम, और टू ऑटम की ऑथर का नाम क्या बनता, सॉरी पोएट का नाम क्या बनता है सर? तो जॉन कीट्स बनता है। जॉन कीट्स को कौन से कवि बोले जाते हैं? तो जॉन कीट्स को बोले जाते हैं रोमांटिक पोएट बोले जाते हैं। तो देखो आपने autumn is a mellow fruitfulness पढ़ा, लिखा किसने? जॉन कीट्स। इनको कौन सा कवि बोला जाता है? तो रोमांटिक पोएट बोला जाता है। तो ध्यान रखेंगे आपके एग्जाम में क्वेश्चन होगा who is known as romantic poet, तो आप बताएंगे कि और ये जॉन कीट्स। जॉन कीट्स का जन्म कहाँ पे होता है? तो इनका ध्यान रखेंगे, इनका जन्म जो होता है आपका मूनफील्ड, मूनफील्ड लंदन में। इनका जन्म कहाँ होता है? मूनफील्ड लंदन में। चार क्वेश्चन हो गए और क्वेश्चन बचा हुआ है। इनकी सबसे कम उम्र में मृत्यु होती है और इनकी मृत्यु होती है मात्र 26 साल की उम्र में। और कौन सी बीमारी से होती है तो वो ध्यान रखेंगे, ट्यूबरक्लोसिस की वजह से इनकी मृत्यु होती है। अच्छा, इनको इंटरेस्ट किस किस चीज़ में था, मज़े किस में आता था, इनको किस चीज़ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आता था, तो इनको आता था क्रिकेट में और इनको मज़े आता था बॉक्सिंग खेलने में। तो देखो हमने कितने क्वेश्चन का यहाँ पर रिवीजन किया है। Autumn is a mellow of fruitfulness और, और टोटम लिखा जॉन किट्स ने। इन्हें रोमांटिक, जॉन किट्स को रोमांटिक पोएट बोला जाता है। जॉन किट्स का जन्म मूनफील्ड लंदन में हुआ था। जॉन किट्स की मृत्यु 26 साल की उम्र में ट्यूबरक्लोसिस से होता है। इनको इंटरेस्ट था क्रिकेट और बॉक्सिंग खेलने में। The fruits will ripe in, fruits जो है सब फल जो है वह पकती है, कौन से मौसम में पकती है? और टू ऑटम की बात हो रही है इसीलिए ऑटम में पकेगी। Next number 4, the golden period of English literature was the era of, जो ये जो इंग्लिश लिटरेचर का जो गोल्डन पीरियड है वह किनके समय को बोला जाता है गोल्डन पीरियड? तो इसका राइट आंसर हमारा बनेगा किंग अल्फ्रेड की जो पीरियड है, किंग अल्फ्रेड के समय की जो युग चलती थी उस समय को, उस दौरान, उस अवधि को गोल्डन पीरियड ऑफ इंग्लिश कहा जाता है। Number 5, the snake met the poet near the, ये जो सांप जो है आपका स्नेक वाला जो लेसन है डी एच लॉरेंस के द्वारा जो लिखा गया है उसमें सांप जो है एक दिन मिलता है कवि से। कहाँ पे मिलता है सांप मिलता है? तो कवि से सांप जो मिलता है वह एक वाटर ट्रफ के पास मिलता है सर। वाटर ट्रफ जिसे हम नाद बुलाते हैं उसी वाटर ट्रफ की यहाँ पे बात हो रही है। लेकिन आप इसमें एक और चीज़ बताएंगे, इस लेसन में एक पेड़ की चर्चा की जाती है, क्या किन्हीं को याद है? जी सर मुझे तो बहुत अच्छे से याद है, उस पेड़ का नाम रहता है कैरोब ट्री। अच्छा एक और चीज़ इसमें और चीज़ का ध्यान रखेंगे, जो ये कैरोब ट्री जो है ये उसके नीचे उन्होंने इंतजार किया है। अच्छा, इन्होंने सांप को जो है एक मारा था किसी चीज़ का उपयोग करके, आपको क्या उस चीज़ का नाम याद है? बिल्कुल सर याद है, एक थ्रोनी करके था, थ्रोनी लॉग, मतलब एक कांटेदार करके एक लकड़ी रहता है उससे वह मारते हैं। इनके हाथ में क्या रहता है? तो इनके हाथ में रहता है एक पीचर। महीना कौन सा था? तो महीना सर था जुलाई। घटना कहाँ की है? घटना है सिसिली की। साथ में एक और चीज़ आपको मैं बता दूं, ये पहने क्या थे? तो ये पहने हुए थे पैजामा। आई होप आपको मैंने बहुत सारे क्वेश्चन साथ साथ में मैं करवाते जा रहा हूँ, इसीलिए गाइज आप पूरी वीडियो अंत तक जरूर देखना। यदि आप स्किप करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकता है। साथ ही मैं इसके आगे एक और क्वेश्चन मैं बताने वाला हूँ, रहने दो आपके क्वेश्चन आई थिंक मिल ही जाएंगे वैसे। Next number 6, snakes were seen among, ये जो सांप जो है वो देखे गए, किसके बीच में देखे गए? अब सांप देखे गए, आप सोच रहे हो कि सांप मतलब ये स्नेक का है, डी एच लॉरेंस, अरे नहीं, ये आपका आ गया my grandmother house. My grandmother house it means Kamala Das. Kamala Das को बोला जाता है इंडियन पोएट। कमला दास एक ऐसी पोएट बनती है जो केवल इंग्लिश में ही नहीं, वह किसी अन्य भाषा में भी बहुत सम्मान कमाया। क्या आपको याद आ रहा है? नहीं आ रहा, छोड़ दो, ठीक है, मैं तो याद करवा ही दूंगा। उन्हें, उनको जो सम्मान मिला है वह मिला है एक मलयालम भाषा में भी उन्हें बहुत सारा सम्मान मिला है।
और उसी में जो है वह कहती है कमला दास कि अब वहाँ पे उस पुराने घर में अगर आप जाओ घूमने के लिए तो वहाँ पे आपको दिखेंगे, क्या दिखेंगे, सांप दिखेंगे। किसके बीच घूमते हुए नजर आ रहे हैं, तो किताबों के बीच, पुस्तकों के बीच वहाँ पे घूमते हुए नजर आ रहे हैं। ध्यान रखेंगे कमला दास कौन से देश से बिलोंग करती है, तो वह इंडिया से बिलोंग करती है, वो इंडियन पोइट्स कहलाएगी। नेक्स्ट इसी में एक और चीज़ याद रखेंगे कि कमला दास देखती है अपने घर के बेडरूम के पीछे किसको देखती है, तो वहाँ पे एक बेडरूम के पीछे एक देखती है एक डॉग को, एक कुत्ते को देखती है। इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आगे आते हैं। The poet compares snake to a dash bird albatross. ये आ गया आपका स्नेक फिर लेसन से, स्नेक वाले लेसन से कि स्नेक लेसन में जो है कवि जो है डी एच लॉरेंस जो है वह सांप की तुलना करते हैं। किससे करते हैं, एक चिड़िया। तुलना वैसे नहीं करते, वह चिड़िया की वह कल्पना करती है। क्वेश्चन वैसे जो है लिखा हुआ ये टाइपिंग एरर है आपकी, वो बुक में भी ऐसे ही दिया गया है, लेकिन ये बुक भी गलत है। अब बुक मतलब कि जो आपकी जो ऑब्जेक्टिव आ रही है यहाँ पे वो कभी जो है तुलना करते नहीं है, कभी सोचते हैं काश ये अल्बाट्रॉस चिड़िया आ जाए और इस मेरे सांप को बाहर निकाल दे। तो ये अल्बाट्रॉस कौन सी चिड़िया है, तो ये अल्बाट्रॉस जो है एक सी बर्ड है, समुद्री चिड़िया है। K K N Daruwalla was the dash was the recipient of dash. K K N Daruwalla जो है रिसिपेंट हैं, संग्राहक हैं, मतलब लेने वाले व्यक्ति हैं। क्या लेने वाले हैं, तो के के एन दरुवल्ला जो है ये एकमात्र व्यक्ति हैं जो साहित्य अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। कब किया गया था इन्हें सम्मानित, तो 1984 में किया गया था। अब कुछ मैं पोएम्स और ऑथर का नाम आप सभी के साथ रिवीजन करने वाला हूं, क्योंकि जो है हमारे एग्जाम में पोएम और ऑथर का वेटेज काफ़ी ज़्यादा होने वाला है। जैसा कि देख रहे होंगे आप लोग, sweetest love I do not go, एक minute guys, sweetest love I do not go, इनके का जो पोएट बनते हैं आपके जॉन डॉन बनते हैं। मैं आपको यहाँ पे लिख हल्का सा लिख रहा हूँ, आप लोग समझेंगे। जॉन डॉन। स्नेक जो बनते हैं वो आपके बनते हैं D H Lawrence. Next question my sorry next lesson my grandmother house Kamala Das, fire him K K N Daruwalla, song of myself Walt Whitman, the soldier Rupert Brooke और to autumn John Keats, now the leaves are falling fast W H Auden, an epitaph Walter de la Mare, Macavity the mystery cat T S Eliot. Guys यदि आपको अगर याद है अच्छी बात है, नहीं याद है तो आप मेरे साथ बोला करो, रिवीजन किया करो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 9 पे। The snake seemed like a, कहाँ जो कवि जो है डी एच लॉरेंस उन्हें सांप नजर आता है, सांप प्रतीत होता है किसकी तरह, तो किंग इन एग्जाइल, मतलब वह वनवास की एक राजा की तरह सांप जो है उन्हें नजर आता है डी एच लॉरेंस को। गाइज यदि आपको क्वेश्चन आंसर भी याद करने में प्रॉब्लम हो रही है तो गाइज मैं आपके साथ फिर कल वीडियो लेके जुड़ने वाला हूं। अप्रॉक्स 20 क्वेश्चंस का वीडियो होगा जिसमें से आपके एग्जाम में समझो तो 90% उसी में से क्वेश्चंस आने के चांस बनेंगे। तो गाइज आप भूल कर भी उसे देखना बिल्कुल ना भूले। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। The poetess in my grandmother's house beg at dash house, जो कवित्री है माई ग्रैंड मदर हाउस की कमला दास की, वह जो है बेग करती है, मांगती है। क्या मांगती है? तो किसके घर बेग करती है? तो पहले तो ये चीज़ ध्यान रखिए क्या बेग करती है, तो वह बेग करती है लव को, वह प्यार मांगती है। किनके घर पे? तो वह स्ट्रेंजर्स के, अजनबियों के दरवाजे पे जो है वह भीख मांगती है कि मुझे थोड़ी सी अपनी नानी माँ की तरह, अपनी ग्रैंड मदर की तरह मुझे प्यार दे दो। एटना इज इन, एटना कहाँ पे है? तो एटना जो है सिसिली में है। एटना क्या है? एटना एक वॉल्केनो है। ये घटना कब की है? ये घटना जो है याद रखेंगे, ये घटना है जुलाई की। The wandering ghost lights passers by, जो वंडरिंग घोस्ट्स हैं, वंडरिंग घोस्ट आप कौन से लेसन से आ गया है? तो आपको याद आ रहा होगा फायर हिम के के एन दरुवल्ला। ये जो उसी लेसन की बात हो रही है कि वहाँ पे जो वंडरिंग घोस्ट्स हैं, मतलब इधर उधर विचरण करने वाले जो घोस्ट हैं, भूत प्रेत हैं, वह फ्राइटेन करते हैं, सॉरी वह डैश करते हैं पासर्स बाय। पासर्स बाय का मतलब होता है राहगीर को। राहगीर को क्या करते हैं? वह फ्राइटेंड करते हैं, भयभीत करते हैं, उसे वह डराते हैं। आप ध्यान रखेंगे फायर हिम को लिखा किसने है? के के एन दरुवल्ला। साथ में इसमें एक और चीज़ ध्यान रखेंगे, के के एन दरुवल्ला का धर्म कौन सा बनता है? तो के के एन दरुवल्ला का धर्म जो बनता है वो बनता है आपका पारसी। पारसी जो है जिसे हम English में बोलते हैं जोरास्ट्रियन, ठीक है ना। ये भी चीज़ को आप ध्यान में जरूर रखेंगे। नेक्स्ट में जो है एक दिन जो आप इसमें एक लेसन, इसी में एक लाइन आती है कि एक दिन जो है ये के के एन दरुवल्ला घूम रहे थे अपने डैश के साथ, वो भी क्रीमेशन घाट के पास से। क्रीमेशन मतलब होता है दाह संस्कार वाली घाट से। कहाँ से गुजर रहे थे, किसके साथ गुजर रहे थे? तो अपने फादर के साथ जा रहे थे। के के एन दरुवल्ला जो है अपने डैश को सौंप देते अग्नि को, तो किसको सौंपते हैं? तो के के एन दरुवल्ला अपने first born new born son को सौंपते हैं उस अग्नि में। नेक्स्ट आपके साथ एक और क्वेश्चन इसमें ये भी बन सकता है कि के के एन दरुवल्ला जो है वो, सॉरी ऐसे भी नहीं होगा, जो के के एन दरुवल्ला जो है इनका धर्म वाला तो मैंने आपको क्वेश्चन बता ही दिया। वैसे एक और क्वेश्चन जो है यहाँ पे के के एन दरुवल्ला किसके रेसिपेंट है? तो साहित्य अकादमी अवार्ड के वो रेसिपेंट है। ये भी चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। The snake looked at the poet, जो सांप जो है वह कवि की तरफ देखता है, कैसे? वैगवली, अनजाने की तरह अस्पष्ट रूप से देखता है। There will be complete dash in the house, ये फिर से आपका क्वेश्चन आ गया माई ग्रैंड मदर हाउस का। मैं आपको दोनों मिक्स करके, मैं हर एक लेसन मिक्स करके चल रहा हूँ जिससे आपको हर एक चीज़ें थोड़ी सी याद होती चले। देयर विल बी कंप्लीट, पूरी तरह से, इन द हाउस, उस घर में क्या छा गई है? तो उस घर में जो है पूरी तरह से साइलेंस, शांति एंड डार्कनेस, और क्या छा गई है? अंधेरापन छा गया। क्यों? क्योंकि उस जो ग्रैंड मदर थी वह अब उस घर की जो दादी माँ थी अब वह नहीं रही। Next question number 15, W H Auden won the dash prize in 1948। ये ध्यान बिल्कुल रखेंगे क्योंकि आपके बुक में किसी और व्यक्ति को ये प्राइज से सम्मानित नहीं किया गया जिसका नाम बनता है पुलित्जर प्राइज। डब्ल्यू एच ऑडेन किसके राइटर बनते हैं? Now the leaves are falling fast के ये लेखक बनते हैं। Now the leaves are falling fast के जो लेखक हैं डब्ल्यू एच ऑडेन, इनको सम्मानित किया जाता है कौन से प्राइज से? तो इनको सम्मानित किया जाता है पुलित्जर प्राइज से। और इन्हें कब सम्मानित किया जाता है? तो 1948 में इन्हें सम्मानित किया जाता है। आप लोगों को अगर याद होगा तो इनको कौन से बुक के लिए सम्मानित किया जाता है, तो उस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। The age ऑफ एंजाइटी या द एज ऑफ एंजाइटी जो इनकी एक जो बुक है उस वजह से जो है इनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया जाता है। कौन से, सॉरी नोबेल नहीं, पुलित्जर प्राइज से कब 1948 में सम्मानित किया जाता है। नेक्स्ट साथ में आप इसके साथ में एक और चीज़ याद रखेंगे, इसी लेसन में एक विस्परिंग नाइवर करके आता है। विस्परिंग नाइवर किसको कहा जाता है? तो मैसेंजर ऑफ डेथ को विस्परिंग नाइवर भी बोला जाता है। इसी लेसन में हमने ये भी चीज़ को पढ़ा है। नेक्स्ट इसके साथ में आप एक और चीज़ याद रखेंगे, द लीव्स आर यहाँ पे ही आप क्या होगा फॉलिंग डैश, तो आप बताओगे फास्ट, वहाँ पे आंसर करोगे। फिर इसमें आपके साथ और भी क्वेश्चन होगा कि नर्सेज फ्लावर, नर्सेज फ्लावर जो है कौन से लेसन से लिया गया है, तो नर्सेज फ्लावर भी ध्यान रखेंगे आपके now the leaves are falling fast का ही लाइन उठाया गया है। Next question number 16, and the active hand must lonely dash, uh, must dash lonely on the separate. जो चलते फिरते हाथ जो होते हैं वो अकेले पड़ जाते हैं और सबसे अलग हो जाते हैं, वो क्या पड़ जाते हैं, एक्टिव हैंड मस्ट फ्रीज हो जाते हैं, मतलब वह कूल हो जाते हैं, शांत हो जाते हैं, ठंडक पड़ जाते हैं। Censorship is impose during, censorship जो होती है वह सौंपी जाती है, कब सौंपी जाती है, कौन से समय में सौंपी जाती है, तो देखो अरे ये ऑप्शन वैसे गलत हो चुका है, मैंने इसको चेक नहीं किया। सेंसरशिप कब सौंपी जाती है, तो इसका आंसर क्या होगा, सेंसरशिप जो सौंपी जाती है ये आपका जो लेसन है how free is the press का है कि उसमें बताया जाता है कि जब प्रेस जो है वो अपनी सेंसरशिप सौंप देती है, किस समय सौंप देती है, तो इमरजेंसी के दौरान आपातकालीन स्थिति में जो है अपनी सौंप देती है। How free is the press को किसने लिखा है, डोरोथी एल सायर्स ने लिखा है। Dash are careful not to antagonise the press, कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जिनको केयरफुल रहना चाहिए, सचेत रहना चाहिए, सावधान रहना चाहिए, उन्हें प्रेस को अपने हाथों में, अपने सिकंजे में नहीं कसना चाहिए, उन्हें अपने हाथों में नहीं जकड़ के रखना चाहिए, उसे स्वतंत्र रहना चाहिए, क्योंकि अगर जब तक प्रेस स्वतंत्र नहीं होगा तो जनता भी स्वतंत्र नहीं होंगे। भले हमें आज़ादी अंग्रेजों से मिल गई है, लेकिन हम लोग तब तक स्वतंत्र नहीं माने जाएंगे जब तक प्रेस स्वतंत्र नहीं होगा, क्योंकि प्रेस ही एक ऐसा माध्यम है जो हम सबको सही सूचना पहुँचाता है। तो इसमें से देखो इसका आंसर वैसे आपका जो होगा राइट आंसर इसमें से आपका नन ऑफ दीज होगा, क्योंकि इसमें कोई वैसा चीज़ ही नहीं लिखा गया। लेकिन से इसका राइट आंसर जो आपका जो बनता है वो बनता है पॉलिटिशियंस। पॉलिटिशियंस जो हैं, क्योंकि हमारे जो भी राजनीतिक लोग होते हैं वह जो है प्रेस को क्या करते हैं, जो भी रहते हैं अपनी रूलिंग पार्टी जो उस समय बनते हैं उसको अपने सिकंजे में कसे हुए रहते हैं। तो वही चीज़ कहा गया है कि पर्ल एस बक जो है वो कहती है कि प्रेस को जो है अपने सिकंजे में नहीं रखना चाहिए। The dash is not the master but the servant of the people. कौन ऐसा है जो लोगों का मालिक नहीं है बल्कि वो लोगों के नौकर हैं। तो यहाँ पे इस लेसन के अकॉर्डिंग स्टेट कहा गया। स्टेट का मतलब आप लोग समझोगे सर राज्य, यहाँ पे राज्य नहीं, इसका अर्थ समझना। स्टेट कहने का मतलब है जिसको हमने निर्वाचित करके यहाँ पे रखा है। आज जस्ट लाइक कि हमने किसी को सीएम बनाया, हमने किसी को ही जो भी हमारे जो टोले मोहल्ले में हम लोग एमएलए एमपी जो चूज़ करते हैं, वो सभी की बात हो रही है यहाँ पे कि उस व्यक्ति की बात हो रही है कि वो हमारे मालिक नहीं, वो बल्कि हमारे क्या है, नौकर हैं। तब तो हमारे आगे पीछे घूमते रहते, जब उनके इलेक्शन की टाइम आती है और इलेक्शन जब भी आगे पीछे कौन किसके आगे घूमता है, मालिक तो नहीं ना घूमता है, मालिक तो रहता है घर पे बैठे हुए, घूमता कौन है भाई, नौकर घूमता है। तो इसलिए ध्यान रखेंगे, state is not the master, state जब मालिक नहीं है बल्कि वो क्या है, सर्वेंट है लोगों का। गाइस यदि आपको यहाँ तक अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ गाइस लाइक अवश्य करें। आप लोग लाइक करने में बहुत कंजूसी करते हो यार, देखते 700 लोग हो और लाइक कितनी जाती तो 100 लोग लाइक करते, ऐसा क्यों? क्या आपको कुछ लगता है लाइक करने में? आपको पैसे लग रहे तो छोड़ दो, बिल्कुल मत करो, क्योंकि मैं फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूँ। मैं आगे अभी आप सबको बताया हूँ कि मैं आप सभी को bank, SSC, NDA, state for कोई भी स्टेट एग्जाम, जो भी आपको इंग्लिश पढ़ना होगा ना, सभी की इंग्लिश में जो है इसी पे आपको पढ़ाने वाला हूँ। फेब्रुवरी के मिडिल से स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, 19 तो हो गया, 20। A free and fair press is the true watch dash of democracy. एक फ्री, एक स्वतंत्र और एक फेयर मतलब जो सच्ची जो घटना होती है, प्रेस जो होती है, इस true watch dash of democracy, वह किस चीज़ का सही वॉच है? तो इसमें जो है, इस लेसन में जो ये चर्चा करती है एक डॉग का, यह एक ट्रू वॉच ऑफ डॉग हो जाएगा। The dash press is under ordinary condition singularly free. ऐसा कौन सा प्रेस है जो एकमात्र ऐसा प्रेस है जो सिंगुलरली एक लौता ऐसा प्रेस है जो स्वतंत्र है? तो यहाँ पे इस लेसन के अकॉर्डिंग, पर्ल एस बक के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे, sorry, how free is the press के पर्ल एस बक तो नहीं है ना, how free is the press Dorothy L Sayers, मैं दो बार गलत बोल के गया, sorry for this mistake. Dorothy L Sayers जो है वो कहती है कि जो ये जो कौन सी ऐसी प्रेस है जो पूरी तरह से फ्री है, तो ऐसी जो प्रेस जो है वो आपके एकमात्र प्रेस बनते हैं, ब्रिटिश प्रेस जो है फ्री बनती है। Next number 22, the second chief source of a newspaper's revenue is. जो दूसरा जो न्यूज़पेपर की जो रेवेन्यू है, मतलब न्यूज़पेपर की जो आमदनी जो आती है उसका दूसरा स्रोत कौन सा है? तो देखो न्यूज़पेपर की जो है आमदनी उसके उससे क्या न्यूज़ छापने से नहीं मिलती, इसीलिए आप देखते होगे पेपर लेते होगे तो आप लोग भी घर पे, तो आपको दिखता क्या होगा, उस पर जितना ज़्यादा न्यूज़ रहता है उससे ज़्यादा वो एडवर्टाइजमेंट, प्रचार प्रसार खूब ज़्यादा किए रहते हैं। टी एम टी छड़बार लीजिए, आज अपना वो दिल्ली में मकान खरीदिए, ये वगैरह वगैरह, इतना फ्लैट लीजिए, ये सब की पूरी तरह से उसमें छापे रहते हैं। तो क्यों? क्योंकि उनको उसी से पैसे आते हैं। तो पहला चीप सोर्स होता है जो न्यूज़पेपर के रेवेन्यू से, वो होता है उसका एडवर्टाइजमेंट। लेकिन यहाँ पे पहला नहीं पूछा गया, यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है दूसरा कौन सा है। तो ये अगर पहला पूछेगा तो आप उसको एडवर्टाइजमेंट बोलोगे, और दूसरा पूछेगा तो द वेल्थ ऑफ ऑनर। अरे यहाँ पे wealth of honour, wealth of honour अर्थात जो है मालिक के जो धन दौलत जो होते हैं, जो मालिक जो किसी की जो उसके जो कंपनी के जो मालिक होते हैं, एडिटर होते, सॉरी प्रोपराइटर होते हैं, उसके पैसे जो होती है वहाँ पे इंपॉर्टेंट करती है। The dash can make or break reputation. और देखो मैंने एक पीपीटी में इसको सही किया था और एक्चुअली क्या हुआ ना, मेरे पास एक पीपीटी 50 का था और फिर दूसरा 100 वाला जो था उसमें मैंने सही बिल्कुल नहीं किया है।
The dash can make or break reputation, कौन ऐसा चीज़ है जो इज्जत बना भी सकती है और इज्जत बिगाड़ भी सकती है। नो डाउट प्रेस ही एक ऐसी चीज़ है जो इज्जत बना भी सकती है और बिगाड़ भी सकती है। The editorial policy of a popular daily is controlled by dash chief factor. जो एडिटोरियल जो आती है उसको कंट्रोल किया जाता है, मुख्यतः कितने रूप के उसके फैक्टर होते, कितने ऐसे कारण होते, तो उसके मुख्यतः रूप से दो कारण होते, two chief factors. The printing press was setup by, printing press setup किया गया कहाँ पे, ब्रिटेन में, किनके द्वारा, क्या कस्टॉन के द्वारा, कब किया गया, तो 1476 ईस्वी में। ये आपने स्टोरी ऑफ इंग्लिश में भी मैंने इस चीज़ का बताया था और इसी की वजह से जो है मिडिल इंग्लिश में जो है, सॉरी मॉडर्न इंग्लिश में जो है काफ़ी ज़्यादा जो है क्या होती है, मॉडर्न इंग्लिश में हमारी प्रचलित होती चली जाती है। Number 26, Johnson was in the position of dash land. Johnson, Johnson का मतलब कौन सा लेसन, जॉनसन, अरे वही बेंजी, ठीक है ना, वो क्या नाम है, द अर्थ लेसन। जो जॉनसन जो था उसके पास क्या क्या था, तो सर जॉनसन के पास देखो एक था पहले अ बॉनी ब्राउन मेयर, ठीक है ना, मतलब एक नाटी सी भूरी कलर की उसके पास एक घोड़ी थी, ठीक है ना, उसके पास सम टूल्स था, कुछ उसके पास हथियार थे, औजार थे वो खेती करने वाला, और उसके पास जो था एक 4 एकड़ की उसके पास एकमात्र प्लॉट था और कुछ उसके पास नहीं था। अब इसी लेसन में आपने पढ़ा होगा कि बेंजी नाम का उनका एक लड़का रहता है जिसको जो है वह स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा मंद बुद्धि टाइप का रहता है, उसी को जो है लेकर के वह बहुत परेशान रहते हैं। आगे चलकर जो है धीरे धीरे वह बहुत बेंजी बहुत अच्छा बन जाता है और आगे चल के बेंजी जो एक लड़की से शादी करना चाहता है जिसका नाम रहता है फ्लोरेंस। बेंजी के मम्मी पापा उसको एक पासबुक देते हैं 21 वर्ष की उम्र में। फिर उसके बाद बेंजी के पापा जो है कई वर्ष तक जो है रहते हैं एक लोकल प्रीचर। और एच ई बेट्स जो हैं वो भी एक तरह से एच ई बेट्स ध्यान रखेंगे क्योंकि जो एच ई बेट्स जो लिखे हैं इस लेसन को वह कुछ दिन तक काम करते, किसके रूप में काम करते, तो वह काम करते हैं जर्नलिस्ट के रूप में, कुछ समय तक जो है वह काम करते हैं H E Bates. 27 number question, for many years Benji's father had been a local. अभी जस्ट मैंने बताया प्रीचर का मतलब तो उपदेश देने वाले व्यक्ति जो फ्री का उपदेश देते रहते चौक चौराहे पे बैठ के। तो कई वर्ष तक बेंजी के पापा एक क्या थे, एक लोकल प्रीचर थे। और बेंजी के जो पापा जो थे वह जो है उन्हीं की वजह से जो है इस पे लेसन बताया जाता है कि वह जो है क्या होता है, बेंजी जो है मंदबुद्धि बन जाता है। Pearl S Buck is an dash writer. Pearl S Buck जो है वह कौन से प्रांत से बिलोंग करने वाली लेखिका बनती है। तो अब इसमें आप लोग आंसर देखोगे आपकी बुक में, आपने अगर ये क्या बोलते हैं और गेस पेपर लिया होगा तो आपके पास इसमें आई थिंक इंडियन लिखा हुआ है, जो इंडियन पूरी तरह से गलत है क्योंकि पर्ल एस बक इंडियन नहीं बनती है, इनका जन्म होता है अमेरिकन, अमेरिका में होता है और जो जहाँ से इनका जन्म हुआ वही राइटर ये बनती है। तो Pearl S Buck is an American writer. इनका पालन पोषण जो होता है रियर्ड इन, या पालन पोषण होता है इन चाइना। इनके फैमिली में एक डॉक्टर रहते हैं जो बिलोंग करते हैं, his family doctor belongs from India. इस चीज़ सब का आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट इसमें एक और चीज़ ध्यान रखेंगे, पर्ल एस बक को जो है 1938 में जो है नोबेल प्राइज से सम्मानित भी किया गया था।
एक और चीज़ ध्यान रखेंगे, पर्ल एस बक इसी लेसन में कहते हैं कि इंडियंस को जो है एक वर्ड बोला जाता है जिसको बोलते हैं कॉशिकियन रेस से बोला जाता है। नेक्स्ट एक और चीज़ आप इसमें और मैं बता दूं, ये जो पर्ल एस बक जो लिखा है, कौन सा लेसन लिखा है, India through a travellers eye, जो लिया गया है एक लेसन से, जिस मतलब कि एक बुक से लिया गया है, उस बुक का नाम है माई सेवरल वर्ल्ड्स। इस बुक का नाम ध्यान रखेंगे, माई सेवरल वर्ल्ड से लिया गया है। कौन सा lesson, India through a traveller's eye. I think आपको इतने सारे क्वेश्चंस क्लियर होंगे। एक और क्वेश्चन मैं इसमें बता दूं कि पर्ल एस बक इंडिया घूमना चाहती है, क्यों? क्योंकि वो सुनना चाहती है कितने ग्रुप के व्यक्ति के बीच की बातचीत सुनना चाहती है, तो टू ग्रुप्स ऑफ पीपल, वह दो ग्रुप के लोगों के बीच में जो है वार्ता को सुनना चाहती है। गाइस देख रहे हो, एक क्वेश्चन में आपको पाँच पाँच क्वेश्चन करवा रहा होता, इसीलिए मैंने बोला एक सौ नहीं ये तीन सौ क्वेश्चन के बराबर है, इसीलिए इसे अंत तक देखना बिल्कुल ना भूले। और इसे आप देख के जाओ ना, आपको पूरा आप एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन करके आने वाले हो। आपने यदि इससे पहले नहीं देखा है कि हम इंग्लिश में कैसे 90 लाए, तो आपको मैंने इससे पहले दो दिन पहले वीडियो किया है, आप उसमें जाए और उस वीडियो को देखना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपको बहुत हेल्प करने वाला है। किसी भी तरह के आपको डाउट हो तो आप मुझे इस नंबर पे, sorry guys for disturbance, actually ये बीच में कट गई थी। हाँ, next, our food was served on fresh dash green leaves instead plates. हमारे जो भोजन जो थे वह परोसे गए, किस चीज़ पे परोसे गए हैं, तो वह एक हरे हरे डैश पत्ते पे परोसे गए, किसके बजाय, प्लेट के बजाय। तो प्लेट के बजाय वह पत्ते पे परोसे गए थे, तो वह कौन सा बनेगा, तो वह बनेगा आपका बनाना लीव्स पे परोसा गया। पर्ल एस बक का ही लेसन से लिया गया है। नेक्स्ट है फ्रॉम बॉयहुड, देखो ये क्वेश्चंस आपके कट रहे हैं, मैं आपको बता दूं। From boyhood the Indian dash are taught that the right hand is for clean service. बचपन से ही इंडियन डैश को, इंडियन किसको, इंडियन चिल्ड्रेन को, भारतीय बच्चों को सिखाया जाता है कि जो राइट हैंड होती है वो साफ सुथरे के लिए होती है। Religion is ever present in dash life. जो धर्म जो होता है, धार्मिक भावनाएं जो है वह किनके जीवन में सदैव बसी रहती है, तो वह हम भारतीयों के जीवन में सदैव बसी रहती है, ये पर्ल एस बक कहती है। The land between Bombay and dash famished, ये पर्ल एस बक कहती है कि जब घूमने आती है इंडिया तो कहती है कि यहाँ पे जो है फलों जो हैं काफ़ी ज़्यादा उग रहे हैं, फलों की फसलें अच्छी हो रही है, तो थोड़ी सी जो है बम्बई और मद्रास के बीच की जो ज़मीन जो है उसे उपजाऊ जैसी बना दिया जाए ताकि यहाँ की जो है किसानें भूख ना मरे। The people of dash must be reckoned, reckoned यहाँ पे रेकॉन्ड हो जाएगा, R E C K O N D. The people of must dash must be reckoned as belonging to the Caucasian race. कौन से ऐसे देश हैं जहाँ पे लोगों को पहचाना जाता है कॉशिकियन रेस। कॉशिकियन रेस कहने का मतलब वो लोग मतलब वो प्रांत जहाँ पे जो है हर एक रंग, हर एक कलर, हर एक जाति, हर एक धर्म के लोग रहते हैं। और हमारे इंडिया में देखो आप गोरे लोग भी देखोगे अमेरिकन की तरह, आप अफ्रीकन की तरह भी लोग देख पाओगे। मैं किन्हीं के रंग का तौहीन नहीं कर रहा हूँ, जिस इस लेसन में बात की गई है मैं उसकी बात, बात कर रहा हूँ। साथ ही में यहाँ पे ये भी कहते हैं पर्ल एस बक कि चाहे कितने भी काले क्यों ना हो, लेकिन अगर यह इंडियंस लोग अगर अफ्रीका में भी चले जाए तो इसमें अलग ही वो नज़र आ जाता है। क्योंकि आपने देखा होगा बहुत तरह के ऐसे अफ्रीकन क्रिकेटर को जिनकी कलर बहुत ज़्यादा क्या होती है, डार्क होती है, तो इनकी तुलना जो है यहाँ पे करती है, जिस वजह से यहाँ पे बोला गया है the people of India must be reckoned as belonging to the Caucasian race. Natalia's dog's name is, Natalia के कुत्ते का नाम क्या रहता है, लीप रहता है। और लोमोव के कुत्ते का जो नाम रहता है वो आपका गेस रहता है, इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। Next question number 35, Lomov is dash years old. Lomov कितनी साल का रहता है? अरे जितना नंबर ये क्वेश्चन है ना उतना ही नंबर इसका आंसर भी होगा। लोमोव 35 ईयर्स ओल्ड रहता है। Lomov's dog has two defect, he is old and coat, he is old and the dash too short. Lomov का जो कुत्ता था उसके दो, उसके मतलब कि उसके अंदर बुराइयां थी, एक तो वो बहुत बूढ़ा हो चुका था और उसके डैश बहुत शॉर्ट थे। तो उसका होता है मजल। मजल अपने कुत्ता का मुंह देख रखा होगा, ऐसे वाला कुत्ता देखा होगा ना अपने बचपन में ज़रूर बनाए होंगे, मैं भी बना के बता देता हूँ, आई थिंक ऐसे ही होता है। तो ये जो मज़ल होता है ना, ये वाला, ये जो यहाँ पे जो होता है ना, इस मज़ल की बात हो रही है कि जो मज़ल जो होता है ना ये काफ़ी ज़्यादा उसका जो है शॉर्ट था, ऐसा जो है इस लेसन में बताया गया है। Lomov is a man of dash temperament. Lomov जो व्यक्ति था उसका स्वभाव कैसा था, तो वो छोटी छोटी बातों पे जो ना बहुत जल्दी नर्वस हो जाया करता था। इसमें भी राइट आंसर नहीं है लिखा हुआ, इसका राइट आंसर होगा नर्वस टेम्परामेंट, व्याकुल हो जाता था। The ownership of dash is disputed, किसके ऑनरशिप, किसके मालिकाना को लेकर के, किसके संपत्ति को लेकर के जो है दोनों के बीच झगड़ा होती है, तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका ऑक्स मीडोज को लेकर के दोनों के बीच झगड़ा होती है। John Donne thinks dash dash is certain. John Donne sweetest love I do not go के पोएट, जिन्हें मेटाफिजिकल भी पोएट बोला जाता है, मेटाफिजिकल पोएट जॉन डॉन कहते हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो निश्चित है, तो डेथ जो है, मृत्यु जो है वह निश्चित है। Season of mist and mellow fruitfulness is written by, ये जो season of mist and mellow fruitfulness यह कौन से लेसन से लिया गया? John Donne sweetest love I do not go, Walt Whitman song of myself, W H Auden now the leaves are falling fast और जॉन कीट्स और टू ऑटम। अब आपको देखो इसमें तो sweetest love I do not go वाले में तो ऐसी किस इसी तरह की कोई भी बात यहाँ पे होने को नहीं है, तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर बनेगा season of mist and mellow fruitfulness और to autumn John Keats. Now the leaves are falling fast में भी जो है व्यक्तियों के मरण मृत्यु का ही वहाँ पे चर्चा होता है। John Donne had seen the sun setting. John Donne ने देखा, क्या देखा? सर सूर्यास्त होते हुए कब देखा? तो इसका राइट आंसर होगा यस्टर नाइट। ध्यान रखें क्या होगा, यस्टर नाइट। अगर यस्टर नाइट नहीं रहेगा तो आप यस्टरडे टिक करोगे, वैसे यस्टर नाइट आपके एग्जाम में ऑप्शंस मिल सकते हैं। John Donne is a dash poet. John Donne कौन से कवि बनते हैं? तो जॉन डॉन एक मेटाफिजिकल पोएट में से एक बनते हैं। पीपल्स पोएट कौन बनते हैं? तो ध्यान रखेंगे पीपल्स पोएट जो है आपके लेसन नंबर 2 वॉल्ट विटमैन बनते हैं, जिन्हें हम लोग पीपल्स पोएट भी कहे, कहे जाते हैं। अच्छा, वॉल्ट विटमैन आपके लेसन में जो है ना वहीं पे एक चीज और भी बोलते हैं, Walt Whitman is dash years old. तो ध्यान रखेंगे Walt Whitman is 37 years old. अच्छा, वॉल्ट विटमैन जो है 12 साल से पहले तक वो किसका काम करते थे? तो वॉल्ट विटमैन जो 12 साल से पहले तक जो है एक कारपेंटर का वर्क करते थे, एक बढ़ई का काम करते थे। अच्छा, वॉल्ट विटमैन की एक बुक बहुत प्रचलित है, एक उनका संग्राहक है जिसका क्या नाम है, लीव्स ऑफ ग्रास। इस चीज़ सबको आप जरूर ध्यान में रखते जाएंगे guys. Next question number 43, Walt Whitman is dash years old, 37 years old, मैंने जो कि बता दिया आपको। Hoping to cease not till death is line from, आशा करता हूँ मृत्यु तक रोक के रखूँ, मैं आशा करता हूँ कि मैं मृत्यु को रोक के रखूँ, ये लाइन कहाँ से लिया गया है? ये लाइन आपका जो लिया गया है song of myself Walt Whitman के द्वारा लिखा गया है। The soldier, Rupert Brooke, fire him, K K N Daruwalla. The प्राम्स और प्राम्स का मतलब होता है पालना, जो वहाँ पे ये now the leaves are falling fast में कहती है कि ये पालना जो है वो क्या होते जा रहा है, रोलिंग ऑन, रोलिंग ऑन मतलब होता है लुढ़कते हुए जाना, कि आप जीवन जो हमेशा जीवन का चक्र जो है वो लगातार चलते चल रहा है, चलते चल रहा है। Human life is no better than, मनुष्य का जीवन अच्छा नहीं, किससे अच्छा नहीं है? यहाँ पे जॉन डॉन कहते हैं कि मनुष्य का जीवन मृत्यु से अच्छा नहीं है। जीवन जब तक रहता है तब तक बहुत लोग परेशान रहते हैं। आप लोग इस तरह के नेगेटिव फीलिंग में मत जाना, ये लोग थे वैसी वाले, छोड़ दो इनकी बातों को, हटाओ, इस पर डिस्कशन ही नहीं करना। The falling of dash refer to the speedy arrival of death, किस चीज़ का गिरना बताता है कि आदमी जो है बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, किसकी ओर बढ़ रहा है? तो वह मृत्यु की कगार की ओर बढ़ते जा रहा है। तो द फॉलिंग ऑफ लीव्स, पत्तों का जिस तरह से पेड़ से पत्ते तेज़ी से गिरते हैं उसी तरह से मनुष्य भी तेज़ी से मृत्यु की ओर गिरते जा रहा, ऐसा कहा जा रहा, कहा जा रहा है। इसी में एक चर्चा होता है डैश स्नोफॉल्स, तो वाइट वाटरफॉल भी आता है, इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। इसी लेसन में होता है white waterfall could bless the travellers in their last distress, ऐसे करके एक लाइन आता है कि जो वाइट वाटरफॉल है वो आशीर्वाद देते हैं और उनको किनको, जो ट्रैवलर्स होते हैं, जो व्यक्ति जो मरने के पश्चात ऊपर की ओर जा रहे होते हैं। The dash of death are the whispering neighbour, किन्हें विस्परिंग नाइबर बोला गया? तो मैसेंजर ऑफ डेथ को विस्परिंग नाइबर बोला गया है। Autumn starts with the departure of the dash seasons, autumn शुरू होता है किसके जाने से? तो किसके जाने से ऑटम शुरू होते हैं? तो ऑटम शुरू जो होता है वो आपके समर ग्रीष्म ऋतु के जाने से शुरू होता है। Number 50, and gathering swallows twitter in the sky is taken from, ये जो है जो सोलो, सोलो जो चिड़िया जो है वो इकट्ठा होकर के क्या करती है, वो ट्विटर चहचहाती है। कहाँ पे चहचहाती है? तो आसमान में चहचहा रही है। ये कौन लिखे हैं? ये लिखे हैं और टू ऑटम, और टू ऑटम किसने लिखा है? जॉन किट्स ने लिखा हुआ है। Next number 51 question number, Lamia and Hyperion are written by, देखो फिर वही क्वेश्चन आपके पास मैंने दोहरा दिया है, थोड़ा देख लो, यहाँ भी और टू ऑटम जॉन किट्स आ रहे हैं ना, और नेक्स्ट क्वेश्चन भी यहाँ भी क्या है, लेमिया एंड हाइपरियन जो लिखे गए हैं वो भी किनके द्वारा लिखे गए, तो जॉन किट्स के ही द्वारा लिखे गए हैं। Walter de la Mare knew a dash who is not dead, Walter de la Mare जानते हैं एक डैश को जो अब क्या हो चुकी है, मर चुकी है। अब ये किनको जानते हैं? तो अरे वॉल्टर डिला मेरे जानते हैं एक लेडी को। वह लेडी कौन से कंट्री से बिलोंग करती है? तो लेडी सर बिलोंग करती है वेस्ट कंट्री से, और उस कंट्री की वो अब तक की सबसे सुंदर महिला में से एक बनती है। ये भी चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे।
The poet feels that after his death nobody will dash her. जो कवि जो है यहाँ पे मतलब वो फील्स करते हैं, महसूस करते हैं कि जब उनकी मृत्यु हो जाएगी वॉल्टर डेलामेरे की तो कोई नहीं डैश करेगा किनको, उनकी लेडी को क्या नहीं करेगा, तो विल रिमेंबर हर, उनकी वाइफ, उनकी जो लेडी है उनको कोई याद नहीं करेगा। The poet in the soldier is depicting the miseries of the soldier में जो पोएट हैं उस उन्होंने डेपिसिट वो चित्रण करते, किस चीज़ का चित्रण करते हैं, तो वो पूरी तरह से जो है ना वो वार का मतलब जो है द सोल्जर, सोल्जर कहने का मतलब क्या हो रहा है आपका यहाँ पे वार मतलब युद्ध से संबंधित है, इसीलिए यहाँ पे आपका जो है राइट आंसर बनेगा war. The poet in the soldier, जो सोल्जर के जो पोएट हैं रूपर्ट ब्रुक, उन्हें जो है वार पोएट के भी नाम से बोला जाता है। पीपल्स पोएट जो बोला जाता है वो आपके song of myself Walt Whitman, romantic poet और टू ऑटम के जॉन कीट्स, मेटाफिजिकल पोएट आपके बोले जाते हैं जॉन डॉन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आते हैं हम लोग प्रोज और ये उनके ऑथर पे। अ पिंच ऑफ स्नफ, आप लोग मेरे साथ साथ बोलते चलो, देखते चलो कि आपको कितना याद है। A pinch of snuff Manohar Malgaonkar, Indian civilisation culture और my experiments with truth Mahatma Gandhi, Bharat is my home doctor Zakir Hussain, a marriage proposal Anton Chekhov, the earth H E Bates, India through a traveller's eye, India through a traveller's eye अरे कौन था मैं भूल रहा हूँ, Pearl S Buck, a child is born Germaine Greer एक ऑस्ट्रेलियन राइटर बिलोंग करती है, feminist writer, how free is the press Dorothy L Sayers, I have a dream Martin Luther King Junior, ideas that have helped mankind Bertrand Russell जो हिस्टोरियन मैथमेटिशियन भी रहते हैं, the artist Shiga Naoya Japanese writer. I hope guys आपको यहाँ तक की सारी चीज़ें समझ में आ रही होगी। यदि गाइज आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ गाइज एक बार लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। A sonnet is a poem of dash line. Sonnet कितनी लाइन की होती है सर? चौदह लाइन की। और सोनेट कौन सा आपका पोएम बनता है? आपका सोनेट जो बनता है वो बनता है the soldier. Macavity is called, Macavity को क्या कहा गया है? तो मैकाविटी को बोला गया है हिडन पाव, छुपा रुस्तम। Macavity moves like a Macavity टहलती है, मैकाविटी मूव्स करती है इधर उधर, वह विचरण करती है किसकी तरह? क्या वो स्कॉर्पियन की तरह मूव करती है? स्कॉर्पियन मतलब होता है वो वो जो बहुत ज़्यादा वो डंक मार जाता है ना, क्या तो हिंदी बोलते हैं उसको, बिच्छा, उसकी तरह नहीं सर वो करती किसकी तरह? एक स्नेक की तरह वह मैकाविटी जो है मूव करती रहती है इधर उधर, वह बैठ करके वह चौराहे पे जो है वहाँ की जो पुलिस जो है लंदन पुलिस को भी वह परेशान कर रखी है। नेक्स्ट इसी में एक और चीज़ का आप ध्यान रखेंगे कि मैं जो कवि जो है मैकाविटी की जो है तुलना करते हैं, किससे तुलना करते हैं? तो नेपोलियन से तुलना करते हैं। मैकाविटी जो है क्या है, टॉल भी है और थिन भी है, इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। मैकाविटी टॉल भी है और क्या है, थिन भी है। मैकाविटी में भरा पड़ा हुआ, क्या भरा पड़ा हुआ है? तो डिसाइटफुलनेस, कपटी पूर्ण पूरी उसकी आचरण भरी पड़ी हुई है।
एक और साथ में आप यहाँ पे क्वेश्चन ध्यान में रखेंगे कि मैकाविटी जो टी एस एलियट ने जो बुक लिखा है उनके दो बुक और फेमस चलते हैं, उनमें से एक बुक जो है उनका बुक का नाम बनता है एस वेडनेसडे, ठीक है ना। दो बुक आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ, आप लोग को पता है मुझे, तो आप इतना तो कुछ ना कुछ तो आप भी हेल्प कर ही सकते हो अपने सर की। Next question number 58, Mungo Jerry and Beedlebone are also, Mungo Jerry और गीडलबॉन कौन थे? तो वह जो है स्पीसीज है। स्पीसीज का मतलब होता है प्रजाति, किनकी प्रजाति है? तो वह भी बिल्लियाँ की ही प्रजाति बनती है। मैकाविटी इज एन, मैकाविटी क्या है? मैकाविटी जो है एक आउटलॉ है। आउटलॉ का मतलब होता है कानून से परे हैं, मतलब इसके लिए कोई कानून वानून है ही नहीं, बिल्कुल कानून से हटके है। T S Eliot is a dash poet, जो टी एस एलियट है वह कौन से शताब्दी से बिलोंग करते हैं? तो टी एस एलियट जो बिलोंग करते हैं वह बीसवीं शताब्दी के कवि बनते हैं। Next question, Macavity was a cat of, Macavity एक प्रकार की कैसी बिल्ली? तो डिसाइटफुलनेस, कपटी पूर्ण बिल्ली है, वह आलसी तो है ही, हो ही नहीं सकती है। Macavity is a friend in dash shape, Macavity friend रहती है कौन से आकृति में? तो फीलाइन से। फीलाइन का मतलब होता है एक विडंबित बिल्ली, बिलार जिसको बोलते हैं ना, तो उसे बोलते हैं English में फीलाइन, ठीक है। तो मैकाविटी जो है फीलाइन शेप में है। The dash forgets its dead and because sometime it leaves the dead body half burnt. कौन जो है कभी कभी अपना कर्तव्य भूल जाता है क्योंकि कभी कभी वह छोड़ देता है बॉडी को अधजला, तो यहाँ पे अग्नि जो है वह फायर बनेगा। द मिडिल English है डैश डायलेक्ट, यहाँ पे ध्यान रखेंगे ओल्ड English के चार डायलेक्ट्स बनते हैं और मिडिल English के पांच सर, तो मॉडर्न English के सर नन डायलेक्ट्स। ये मत सोचना कि ओल्ड English के चार बने, मिडिल English के पांच बने, ओल्ड के चार मिडिल के पांच, तो सर मॉडर्न के क्या छः बनेंगे? अरे मॉडर्न के ना नन बनेंगे, एक भी डायलेक्ट्स मॉडर्न English में नहीं है। द ओल्ड English हैड कितने डायलेक्ट्स? ओल्ड English के जस्ट मैंने बताया फोर, मिडिल के पाँच। Number 66, in the eighteen century dash published a dictionary of the English language. अठारहवीं शताब्दी में कौन ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने एक अंग्रेजी भाषा पे जो है डिक्शनरी को प्रकाशित किया था? तो सैमुअल जॉनसन। इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे कि Samuel Johnson published a dictionary in which century, तो भी आप बोलेंगे एटीन सेंचुरी में। Next question, Charles Dickens was a novelist of dash century. Charles Dickens जो है यह एक नॉवेलिस्ट हैं, एक उपन्यासकार है। ये आपके पास अगर फिफ्टी नंबर English रहती ना तो डेविड कॉपरफील्ड का उसमें एक नॉवेल पढ़ने को मिलता, उसी की बात हो रही है कि उसमें जो है कि चार्ल्स डिकेंस जो है वह कौन से शताब्दी के कवि बनते, सॉरी वह नॉवेलिस्ट बनते, उपन्यासकार बनते हैं, तो वह नाइनटीन सेंचुरी के जो है वह उपन्यासकार बनते हैं। अच्छा, एक और छोटा सा क्वेश्चन मुझे बताएंगे, करीब आठ सौ साल पहले जो है ऐसा कौन सा भाषा था जो पूरा वर्ल्ड लैंग्वेज था? तो ध्यान रखेंगे तो ऐसा जो भाषा था वह वर्ल्ड लैंग्वेज था, वह था लैटिन। आज कौन सा वर्ल्ड लैंग्वेज है, ग्लोबल लैंग्वेज है? तो आज जो सर लैंग्वेज है वह बनता है आपका English, जो है एक वर्ल्ड लैंग्वेज की तरह यूज हो रहा है।
Next question number 68, dash is called the nightingale of India. Nightingale of India किन्हें कहा जाता है? हमारे महान सरोजनी नायडू को कहा जाता है। Dash will be one common language for us. कौन सा ऐसा भाषा है जो हम सब के लिए एक कॉमन लैंग्वेज होने को एक कॉमन लैंग्वेज है? तो ब्रिटिश इंग्लिश जो है यहाँ पे जो हम सब के लिए एक कॉमन लैंग्वेज हो चुका है। Who were called together the Anglo Saxons. Anglo Saxons किन्हें कहा गया है? एंजल्स को भी बोला गया, सैक्सन्स को भी बोला गया, जूट्स को भी बोला गया, ऑल ऑफ द थ्री, ये तीनों को एंग्लो सैक्सन्स बोला गया है। Kamala Das has a respectable place in both English and dash literature. इनको कौन कौन लिटरेचर में महान हस्तियां प्राप्त हुई है? तो इनकी मलयालम और इंग्लिश लिटरेचर दोनों में इन्होंने बहुत सम्मान कमाया है। Dash was known as Augustan age. Augustan age के रूप में किन्हें जाना जाता है? तो ऑगस्टन, आई थिंक इसका ऑप्शन फिर आपका अठारहवीं शताब्दी इसका आंसर होना चाहिए था। फिर इसमें अठारहवीं शताब्दी, गाइस एक मिनट आप रुक जाना, मैं चेक कर लिया। ये ऑगस्टन एज की जो है बिल्कुल अठारहवीं शताब्दी होगा। यहाँ पे ऑप्शन फिर मिसप्रिंट हो चुका है, यहाँ पे ध्यान रखेंगे ऑगस्टन एज एटीन सेंचुरी से बिलोंग करेगा। The development of dash was helped by the introduce of the printing technology. किस चीज़ का डेवलपमेंट, किस कौन से भाषा का जो है बहुत विकास होने लगा प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की वजह से। तो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी कब खोजा गया? 1476 में। और 1476 में जब हुआ है तो, और आपको ये भी पता होगा 1500 के बाद जो भी इंग्लिश चला है, 1500 के बाद वह कौन सा इंग्लिश चला है, तो वो 1500 का जो भी इंग्लिश चला वो तो सब मॉडर्न इंग्लिश में गिना जाता है। तो यहाँ पे जो आपका जो राइट आंसर बनेगा वो मॉडर्न इंग्लिश ही बनेगा। Development of modern English was helped by the introduction of the printing technology. जो मॉडर्न इंग्लिश का जो विकास हुआ है वो किसकी हेल्प से हुआ है? तो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी, क्योंकि मिडिल इंग्लिश तो लास्ट कर रहा था वहां तक ना। The major linguistic change is known as, जो बहुत बड़ी जो लिंग्विस्टिक भाषा में जो चेंज हुआ उसको क्या बोलते हैं? द ग्रेट वॉवेल शिफ्ट बोलते हैं। English is used in China as a dash language. China में और हमारे इंडिया में भी कौन से भाषा इंग्लिश यूज होती है? तो द्वितीय भाषा के रूप में इंग्लिश को हम लोग यूज करते हैं। The great vowel shift took place during, ये जो ग्रेट वॉवेल जो है या कौन से दौरान जो है इन्होंने शिफ्ट लिया था, तो इसका भी आपका आंसर बनेगा मिडिल इंग्लिश में ही बन चुका था यह। 77 Mark Twain and Henry James are dash novelist. Mark Twain और हेनरी नॉवेलिस्ट जो हेनरी जेम्स जो है यह कौन से नॉवेलिस्ट बनते हैं? तो ये आपके अमेरिकन बनते हैं। Next question number 78, dash helped in simplifying English. कौन ऐसी जो है ग्रंथ जो है यह अंग्रेजी को और आसान बनाने में मदद करती है, किन की वजह से, किन के ऐसे ग्रंथ हैं जिनका इंग्लिश में लिखा हुआ है? तो अरे नो डाउट यह बाइबल जो है जो क्रिश्चियन लोगों का जो ग्रंथ है वो इंग्लिश में लिखी गए हैं। And what I assume you shall assume is taken from, ये लाइन कहाँ से ली गई है? तो ये भी लाइन लिया गया है सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ से लिया गया है, वहाँ पे जहाँ पे कवि अपने आप के लिए सॉन्ग गाते हैं।
The travellers are we dash beings moving towards our death. कौन ऐसे यात्री हैं, कौन ऐसे ट्रैवलर्स हैं जो हम सभी बढ़े जा रहे, बढ़े जा रहे किसकी तरफ, मृत्यु की तरफ। तो हम मानव जाति, हम ह्यूमन बींग्स बढ़े जा रहे हैं। Nurse's flower will not last is a line. देखो नर्सेस फ्लावर आ गया ना, कहाँ का लाइन है, तो now the leaves are falling fast, now the leaves are falling fast किसने लिखा है, डब्ल्यू एच ऑडेन ने लिखा है। Indian peasants are poorer than their dash counterparts. Indian peasants जब वो पर्ल एस बक आती है तो वह कहती है कि भारतीय किसान जो वो तो और भी गरीब है, मैं तो समझ रही थी कि चाइना के किसान गरीब हैं, लेकिन वो कहते हैं जब मैंने भारत में भ्रमण किया तो मुझे तो लगता है कि भारतीय किसान चाइना से भी बहुत ज़्यादा गरीब हैं। Dash advise the Indians not to blame the Britishers for everything. कौन एडवाइस देता है भारतीयों को कि, कि आप हर एक वजह से, हर एक जो आपके साथ जो आज स्थिति ऐसा हुआ उस सब के लिए ब्लेम जो है आप ब्रिटिश को ही केवल मत दीजिए, इस सब के जिम्मेदार में कहीं ना कहीं आप भी हैं। इसके राइट आंसर बनेंगे हमारे पर्ल एस बक कहती है। एक और चीज़ यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे, पर्ल एस बक ऐसी लेखिका बनती है जो आपकी फर्स्ट लेखिका बनती है। वैसे जो मैं आपको यहाँ पे चीज़ों क्लियर कर दूँ, पर्ल एस बक ही ऐसी फर्स्ट फीमेल मतलब बनती है जो आपको क्या करती है, यूनिवर्सिटी, कौन सा यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से जो है ग्रेजुएट होती है। ये ध्यान रखेंगे, पर्ल एस बक। नहीं रुक जाओ मुझे कंफर्म होने दो, how free is the press, हाँ नहीं नहीं सॉरी मैं गलत बता रहा हूँ आपको, ध्यान देंगे, how free is the press की यह ऑथर बनती है। चलो कोई नहीं, आप डाउट, आप कंफ्यूजन मत करना, मैं आपको क्लियर कहता हूँ। Dorothy L Sayers, how free is the press की जो लेखिका बनती है डोरोथी एल सायर्स, ठीक है ना। कभी कभी थोड़ा सा मुझे भी कंफ्यूजन हो जाता है गाइस, थोड़ा इसलिए इसका, इस चीज़ का बुरा ना माने। तो डोरोथी एल सायर्स जो है, जो है उन्हीं वो एक ऐसी पहली लेखिका बनती है जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से क्या करती है, ग्रेजुएट करती है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होने वाली प्रथम महिला कौन बनती है, तो डोरोथी एल सायर्स। कौन सी ईस्वी में करती है, तो ये भी चीज़ ध्यान रखेंगे 1915 में करती है। Next question number 84, Anton Chekhov began his career writing by dash. Anton Chekhov अपना जो करियर जो है, अपनी जो करियर को जो शुरुआत करते हो किस चीज़ से लिखने से, तो Anton Chekhov a marriage proposal drama. तो ड्रामा में वो डायरेक्ट नहीं पहुंच गए, पहले वो कॉमिक स्केचेस लिखा करते थे, फिर वह ड्रामा में वह मूव ऑन किए हैं। Number 85, the poet is better than the, या आपका जो लाइन लिखा गया sweetest love I do not go, आपके एग्जाम में लिख देगा the poet is better than in the sweetest love I do not go the, या तो ऐसे भी लिख देगा क्या नाम है, John Donne is better than dash. John Donne किससे बेटर है, तो जॉन डॉन तुलना करते हैं ना, किससे तुलना करते हैं अपने आप को, सन से। वह कहते हैं अरे सन तो जाता, उसके पास तो कोई आने का लक्ष्य नहीं होता, फिर भी वह सुबह में आता है। मैं तो सन से भी अच्छा हूँ क्योंकि मेरे पास तो लक्ष्य हो, तुम हो, मेरी बिलॉव्ड हो, मेरी प्रेमिका हो, मैं तो तुम्हारे पास ज़रूर दौड़ के आऊँगा, इसीलिए तुम इस चीज़ के लिए रो मत। अच्छा इसमें मुझे बताओगे जॉन डॉन कहाँ जा रहे हैं छोड़ करके? अरे जॉन डॉन सर कहाँ जाएगा, वो जर्मनी में जा रहा है और कहीं नहीं घूमने को जा रहा है।
John Donne feels that dash is a very hopeless. John Donne महसूस करते कौन ऐसे हैं जो बहुत होपलेस होते हैं, आशाविहीन होते हैं। अरे कोई नहीं, मनुष्य ही होपलेस होता है। Benji told his parents to eat in the dash. Benji अपने पेरेंट्स को कहता है खाने के लिए, कहाँ पे खाने के लिए बोलता है, तो वह बोलता है किचन में खाओ। अरे वो आ गई ना फ्लोरेंस, आप किचन में चले जाओ। Johnson rented land from, Johnson ने अपना लैंड जो है उधार दिया था, किसको दिया था, तो सेंडर नाम के एक व्यक्ति को। Sebi was passionately interested in, Sebi को किस चीज़ में बहुत ज़्यादा मज़ा आता था, किस चीज़ को इकट्ठा करने में, तो सेबी को गॉड्स मतलब लौकी को, सर पंपकिन का मतलब तो कद्दू होता है ना, तो उस पंपकिन को, पंपकिन को मत टिक करना। सेबी को बहुत इंटरेस्ट था सर गॉड्स में। अब ये क्वेश्चन यहाँ पे ये भी होगा, सेबी जो है अक्सर जो गॉड्स खरीदता था कितने में खरीदता था, तो वह लिखेंगे, आंसर देंगे फ्यू सेन। क्यों सेन कहाँ की मुद्रा होती, जापान की, क्योंकि सेबी जो है जापानी लड़का है, बारह वर्ष का पढ़ता था प्राइमरी स्कूल में, इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। रहता कहाँ था, तो रहता था वो हार्बर टाउन में रहता था। आगे मैं क्या बताने वाला हूँ कि सेबी को एक दिन मिलता है टेन इंच का लौकी, उस टेन इंच के, सॉरी टेन इंच नहीं, मैं क्या बोल रहा हूँ, फाइव इंच का लौकी मिलता है। उस फाइव इंच के लौकी का दाम कितना रहता है, तो उस फाइव इंच के लौकी का दाम रहता है टेन सेन रहता है। आगे एक और चीज़ इसी में, एक दिन वह पकड़ा जाता है कौन से टीचर से, एथिक्स टीचर से। वो उस टीचर क्या करते हैं, उसे दे देते हैं, किसको दे देते हैं, पॉटर को। पॉटर का मतलब होता है रक्षक को, उसके जो वह गार्ड होते हैं उसको देता है। फिर पॉटर क्या करता है, उसकी एक दिन बहुत ज़्यादा तंगी हालत हो जाती है तो वह देता है, बेच देता है, किस वो जा करके बेचता है, कितने बेचता है, फिफ्टी येन में, क्योंकि येन वहाँ की बड़ी मुद्रा, जैसे हम सभी के यहाँ रुपया बड़ी मुद्रा, पैसा उसका छोटा भाई वाला मुद्रा, उसी तरह से जापान की बड़ी मुद्रा, जापान का बड़ा भाई येन, उसका छोटा भाई जो है वह सेन बनता है। और उस दुकानदार जो है वह बेचता है, किसको बेचता है, तो एक वेल्दी कलेक्टर को बेचता है। वह कितने बेचता है, तो सिक्स हंड्रेड येन में बेचता है। आई होप गाइस आपको यहाँ तक की हर एक बात समझ में आ रही होगी। Shiga Naoya is a dash writer. Shiga Naoya कौन से राइटर बनते हैं, तो सीगा नोया एक Japanese writer. Sebi got gourds for a few, Sebi को गॉड्स मिलता था कितने में, तो फ्यू सेन में भी जस्ट मैंने बताया है। Next Sebi's father worked at dash shop. Sebi के पापा कहाँ पे काम करते थे, तो सेबी के पापा कारपेंटर शॉप, क्योंकि याद करेंगे वहाँ पे जब उसको वो टीचर कंप्लेंट करने के लिए आते हैं एथिक्स वाले, तो क्या करते हैं सेबी के पापा, वो अपना हैमर उठाते हैं और सारी लौकियों को सिस्टमेटिकली ढंग में तोड़ देते हैं। The potter sold the gourd of Sebi for, potter ने बेचा सेबी का गार्ड कितने में, फिफ्टी येन में बेचा, और फिर उसने कितने बेचा, तो सिक्स हंड्रेड येन में। The curio dealer sold the gourd to a wealthy collector for कितने येन, तो इसका राइट आंसर हमारा बनेगा कितना, six hundred yen. Next question, in dash children under the age of five और six are looked after by the whole family. कौन सा ऐसा देश है जहाँ पे बच्चे जब पाँच से छः साल के होते हैं तो उनकी देखरेख जो है पूरी उसकी परिवार के लोग मिलके एक साथ करते हैं, तो इसका कोई डाउट नहीं। हमारे बांग्लादेश जो है, हमारे बगल के देश जो है, वहाँ पे जो है बच्चे जब पाँच से छः साल के रहते हैं तो उसकी देखरेख पूरी जो है उसके फैमिली के लोग करते हैं। बांग्लादेश में एक रूप थोका, रूप थोका क्या रहता है, तो रूप थोका जो है वो भी ध्यान रखेंगे, वो एक फेरी टेल्स बनता है, जिसे हम परियों की कहानी कहते हैं, जो प्रेग्नेंट वुमेन को बहुत ज़्यादा सुनाया जाता है, ताकि ऐसी उनकी कुछ अवधारणाएं होगी, पता नहीं क्या अवधारणाएं हैं, हमने उस पर नहीं जाना। इसमें साथ में एक और चीज़ ध्यान रखेंगे, यहाँ पे जर्मनी ग्रीर, जो उन्हें कौन सी राइटर बुलाया जाता है, तो जर्मनी ग्रीर को जो है एक फेमिनिस्ट राइटर भी में नाम दिया जाता है। जर्मनी ग्रीर बिलोंग कहाँ से करती है, तो जर्मनी ग्रीर बिलोंग करती है ऑस्ट्रेलिया से। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन यहाँ पे है आपका, क्वेश्चन ऐसे आएगा, which women visit to his mother's house during her pregnancy. कौन सी ऐसी महिलाएं हैं जो प्रेगनेंसी के दौरान अपनी मदर्स के घर जाती है, तो इसका आंसर हमारा बनेगा इंडियन वीमेन, ठीक है ना। इसी तरह के कुछ क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे guys. Next question number 96, in dash the husband and wife do enjoy more freedom and individuality. कौन से ऐसे देश में है जहाँ पे जो है हस्बैंड और वाइफ दोनों को कोई टेंशन नहीं, उसको बच्चे बच्चे प्लान करने में कोई टेंशन नहीं, दोनों एंजॉय करते खूब घूमते हैं। तो नो डाउट हमारे वेस्ट कंट्रीज जितने भी हैं, आप जित जो भी आपके अमेरिका, स्विट्जरलैंड, जो भी यहाँ पे कंट्री बनते हैं, इंग्लैंड वगैरह, सब में वहाँ पे इस तरह की कोई भी बच्चे प्लानिंग, फैमिली प्लानिंग, कोई भी इस तरह की बातें नहीं होती, अपनी लाइफ से मतलब रखते हैं सभी लोग। नेक्स्ट 97, सिलेथी वुमेन। सिलेथी वुमेन कैसे कहा जाता है, वो बांग्लादेशी महिलाएं जो इंडिया में बसी हुई है, and her child are given new dress, उन्हें नया ड्रेस दिया जाता है on the dash day of birth. कौन से दिनों में दिया जाता है, तो सेवेंथ डे, सातवें दिन उनके बच्चे के जन्म के बाद दिया जाता है। Dash was the role model of doctor Zakir Hussain. Doctor Zakir Hussain के रोल मॉडल कौन बनते हैं, तो हमारे नो डाउट डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जिनके जन्मदिन को हम लोग फिफ्थ सितंबर टीचर्स डे के रूप में मनाते हैं गाइस। गाइस इसी में आपको एक और छोटा सा बात और मैं आपसे कहना चाहता हूँ गाइस, आप सभी को अभी भी अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ गाइस एक बार लाइक करना इसे बिल्कुल ना भूले, और यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मैं आपको अभी एग्जाम तक में जो है मैं लगभग और भी 100 क्वेश्चंस में कोशिश करूँगा कि आपका क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव का प्रैक्टिस करवा दूँ। Doctor Zakir Hussain entered the office in a dash, in a spirit of dash, तो in a spirit of prayerful humility. Doctor Zakir Hussain जो है उन्होंने प्रवेश किया ऑफिस में, कैसे आचरण में, तो प्रेफुल विनम्रतापूर्वक वो ऑफिस में प्रवेश किया। Nanu Kaka wrote a cheque for dash rupees. Nanu Kaka ने एक चेक लिखा, कितने रुपए का लिखा है सर चेक, तो 1000 रुपये का चेक लिखते हैं, ज़्यादा का चेक नहीं लिखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 101, Nanu Kaka portrayed himself, Nanu Kaka portrayed himself as the hereditary astrologer of the Maharaja of. Nanu Kaka अपना नाम जो वहाँ पे लिखते हैं, जब मिनिस्टर के यहाँ पे जाते हैं तो उनके ट्रैवलर्स बुक पे लिखते हैं, तो किसके, किसके महाराज के रूप में लिखते हैं, तो सर निन्नौर के महाराज के रूप में लिखते हैं और किसी के महाराज के रूप में नहीं लिखते हैं। गाइस इसी सब के साथ मैं आपको एक और दो क्वेश्चन आपको बता देता हूँ। 101 तो हो चुका है, लेकिन एक और क्वेश्चन समझेंगे आप लोग का लेसन 1 में जो है एटिक सिविलाइजेशन कहाँ का है, मैंने पूछा था आप सबको पिछले वीडियो में, तो सर वो ग्रीक का है, और ग्रीक का या उसे को ग्रीक बोले या उसको ग्रीस बोले। फिर आपका एक और सिविलाइजेशन बनता है एटिक के अलावा और एक और सिविलाइजेशन बनता है, मैं भूल रहा हूँ, गिबॉन। गिबॉन कहाँ का है? तो गिबॉन जो है आपका इटली का बनता है। यूरोपीय लोग ने अपनी सभ्यता कहाँ से सीखी है? तो यूरोपीय लोग जो सभ्यता जो है वो सीखे हैं ग्रीक से और रोम से। इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। ये कुछ क्वेश्चंस थे जो मैंने आपको उस प्रीवियस क्वेश्चन में पूछा था, आपने नहीं बताया था। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन समझेंगे कि जो मॉडर्न सिविलाइजेशन है, मॉडर्न सिविलाइजेशन वो किस चीज़ पे आधारित है? तो मॉडर्न सिविलाइजेशन आधारित है सर मटेरियल पे, वो वर्शिप है, वह पूजा है। किस चीज़ की पूजा है? तो वह मटेरियल की, धातु की पूजा है modern civilization. I hope guys आपको यहाँ तक कि हर एक चीज़ क्वेश्चन समझ में आई होगी। गाइस यदि आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ गाइस लाइक करें, शेयर करें और हमारे साथ अगले वीडियो में जुड़ना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching this video.